Hello friends, welcome to Krishna Creation. देखिए आज मैं आपको इस टाइप का ये जो हम श्रग कह सकते हैं या टॉप ये बनाना बताऊंगी। इसके अंदर या तो आप स्लीवलेस टॉप बना लें या स्पैगेटी, आप किसी के ऊपर भी इसे पहन सकते हैं, क्योंकि ये टॉप ज़्यादातर जितने पिक मुझे आए हैं ना, आप लोगों ने जो भेजे हैं वो सारे ऑर्गेंजा फैब्रिक या ना टिश्यू फैब्रिक में ही हैं और ये ट्रांसपेरेंट फैब्रिक में ही बनेगा। ठीक है, इसके साथ आपको जो भी आपकी स्कर्ट हो ना उसका एक बेल्ट तैयार करना है। बेल्ट तैयार करने के वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम इस ऑर्गेंजा फैब्रिक से बनाएंगे इस कैप टॉप को। मेरे हिसाब से सवा मीटर फैब्रिक में ये किसी भी नाप का आप बना सकते हैं और मैं भी इसे पहली बार ही बना रही हूँ आपकी रिक्वेस्ट पर। तो यहाँ इसका जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर लेंथ मैं लूँगी 24 इंच की, क्योंकि इसमें बीच में इलास्टिक लग जाएगी ना तो थोड़ा सा ये उसकी वजह से भी ऊंचा हो जाएगा। तो हम लेंथ इसमें 24 इंच लेंगे और यहाँ पर आपको अपना वेस्ट राउंड लेना है जहाँ हम इलास्टिक लगाएंगे। तो वेस्ट राउंड यहाँ मेरे मेजरमेंट में है 28 इंच और मैं इसमें इसमें बनाऊंगी बोट नेक। तो यहाँ पर नेक की जो लेंथ है वो मैं लूँगी 2 इंच, यानी इसमें एक जीरो नेक टाइप से ही हम बनाएंगे। और इसकी जो विड्थ वो मैं लूँगी 4 इंच, यानी टोटल 8 इंच का हम इसमें नेक बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर अब हम इसे कट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मेरे पास यहाँ पर 130 सेंटीमीटर कपड़ा है, है ना, तो मैंने इसे पूरा ले लिया है। अब हम इसे फोर फोल्ड करेंगे। तो देखिए ये मैंने किया डबल फोल्ड और इसके बाद इसे हम इस तरह से घड़ी कर लेंगे। और चूँकि ये टिश्यू है ना तो बहुत ज़्यादा सरकता है, तो आप इसे पिनअप कर लीजिए जिससे इसकी कटिंग हम इजीली कर सकें और हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए कटिंग में। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसे फोर फोल्ड कर दिया है। यहाँ पर तो ये फोल्डेड साइड है जो हमारे फ्रंट बैक के पीस निकलेंगे और ये साइड ये डबल वाली साइड है, ये देखिए ये तो ये स्लीव्स की साइड जो होती है ना वो है। अब यहाँ पर पहले मैं ले लेती हूँ नेक। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि नेक विड्थ मैं यहाँ से लूँगी फोर इंच, ये हमने फोर ले लिया, ठीक है। और इसकी गहराई मैं ले रही हूँ कुल टू इंच, इसकी गहराई मैंने ली है टू इंच। तो ये हमारा इस तरह से आया और ये नेक की मैंने शेप लगा दी। अब आपको क्या करना है कि अब आपको इसे पूरा इस तरह से अम्ब्रेला कट करना है। यहाँ से आपको इस तरह कर्व देते हुए यहाँ मिला देना है। तो, तो हमको यहाँ पर दो कटिंग करनी है। एक तो ये नेक की कटिंग करनी है जो फ्रंट और बैक में सेम है, और एक इसे पूरा आपको अम्ब्रेला कट करना है। अब आपको क्या करना है कि पहले तो इसको अंदर से पूरी पट्टी इसकी फ़ोल्ड करनी है। यहाँ पर आप बारीक फ़ोल्ड कर दीजिए और दूसरे आप इसका ये पूरा राउंड फोल्ड कर लीजिए। तो बहुत सिंपल है, हमको सिर्फ बारीक फोल्ड करना है इसे। तो पहले अगर आपकी डबल फोल्ड में एक बार में सफाई नहीं आ रही है तो आप पहले इसे इतना बारीक सिंगल फोल्ड कीजिए। जब हम इसे पूरा सिंगल फोल्ड कर लेंगे तो ये ईजीली डबल फोल्ड हो जाएगा और आपकी किनार में कोई झोल नहीं आएगी। तो मैं इसे फोल्ड कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर इसका नेक जो है वो फोल्ड कर लिया है और इसे मैंने पहले सिंगल फोल्ड किया, उसके बाद मैंने डबल फोल्ड किया। सेम इसी तरह से मैंने इसका जो बॉटम फोल्ड किया है ना, इससे पहले मैंने एक बार सिंगल फोल्ड किया। ये देखिए आपको डबल सिलाई दिख रही होगी। पहले मैंने सिंगल फोल्ड किया इसे पूरे में और उसके बाद मैंने इसे डबल से फोल्ड किया। तो बिल्कुल भी आपको झोल कहीं से भी नहीं आएगी और देखिए गोलाई पे भी ये बिल्कुल अच्छे से फोल्ड हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों काम हमारे हो गए। अब आपको क्या करना है, इसे बिल्कुल बराबर से रखिए। तो ये तीन तरफ से मैंने इसे पिनअप कर लिया। अब आपको इसमें थोड़ी सी सिलाई लगानी है। ये देखिए यहाँ से इस तरह से ये दोनों फ्रंट और बैक दोनों पीस चल रहे हैं। ये 19 इंच पर मैं एक निशान लगा लेती हूँ। ठीक है, सेम निशान हमको यहाँ लगाना है, या आप इसको भी इधर पलट कर एक जैसा निशान ले सकते हैं। बिल्कुल बराबर है मेरे दोनों निशान। अब आपको क्या करना है कि ये 19 इंच पर जो निशान है ना, इन दोनों को आपको मिलाना है। यहाँ से मैंने मिलाकर रखा है इसे बिल्कुल। अब आपको इसे यहाँ से यहाँ तक इतना सिल लेना है, यहाँ से यहाँ तक। इन दोनों को कपड़ों को ऊपर से ही मैं यहाँ से सिलाई लगा दूँगी और इसे भी मैं ऊपर से ही यहाँ सिलाई लगा दूँगी, जिससे क्या होगा कि ये नीचे का पार्ट हो जाएगा और ये स्लीव्स वाला पार्ट हो जाएगा। आप अपने हिसाब से इसे थोड़ा कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। ये ऊपर से मेरा आ गया है शोल्डर से, ये 17.5 इंच पर ये निशान आया है शोल्डर से। आप चाहें तो इसकी जो ये जो कैप है ना, इसकी लंबाई और ज़्यादा ले सकते हैं। जैसे मैंने 130 सेंटीमीटर कपड़ा था टोटल, आप इसे डेढ़ मीटर लेके पूरा डेढ़ मीटर का भी बना सकते हैं, तो थोड़ा सा अच्छा लंबा बन जाएगा। तो ये 17.5 पर ये निशान आ गया है। अब यहाँ से इतना इतना मुझे सिलना है, यहाँ पर हमको नेफा लगाना है। तो पहले मैं इसे यहाँ से सिल लेती हूँ थोड़ा थोड़ा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से ये दो इंच की सिर्फ सिलाई लगाई, ये आप देख सकते हैं, सिर्फ दो इंच की मैंने यहाँ से सिलाई लगाई है और सेम इस तरह से यहाँ लगाई है। तो ये आपका स्लीव्स वाला पार्ट हो गया। अब हम इस पिन को निकाल देंगे। तो ये आपका स्लीव्स वाला पार्ट हो गया और ये नीचे बॉटम वाला पार्ट हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर जो चौक से मैंने निशान लगाया था, ये यहाँ आपको बनाना है नेफा।
तो ये देखिए, इसे आप उल्टा करिए और यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, पूरे में एक पट्टी सिलेंगे और यहाँ से पूरी इसमें हमको एक नेफा बनाना है जिसमें हम इलास्टिक इंसर्ट करेंगे। या तो आप इसे सिंपल पहनेंगे तो जब भी आप बेल्ट लगाएंगे आपको ये पट्टियाँ ऐसे सही से सेट करनी पड़ेंगी। ये एक ऑप्शन है और दूसरा ऑप्शन है कि आप इसके अंदर नेफा लगा दें और इलास्टिक लगा दें। तो ठीक है, तो जो इसके गोलाई में से कपड़ा निकला था ना, उसमें से मैंने ये पट्टी सिल ली है और ये पट्टी मैंने ली है डेढ़ इंच चौड़ाई की। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह रखेंगे और जो ये निशान मैंने लगाया है इसके दोनों साइड आपको इसे यहाँ इस तरह और यहाँ इस तरह ऐसे सिलते हुए हम इसमें एक नेफा बना लेंगे। तो यहाँ पर नेफा बनाने के बाद उसमें मैं इलास्टिक इंसर्ट करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से पूरा ये अंदर से इसमें नेफा लगा लिया है और यहाँ नेफा मैंने ये पूरा पैक कर दिया है। एक साइड से मैंने थोड़ा सा ये ओपन रखा है, ये यहाँ से, ये यहाँ ऊपर की साइड से मैंने एक साइड से ओपन रखा है और बाकी हमने जो पट्टी काटी थी ना वो पूरी इस तरह से मैंने सिल ली है, क्योंकि लाइन मैंने पहले ही खींच ली थी चौक से, तो वो बिल्कुल एक जैसी सिली हुई है। ठीक है, अब आपको इसके अंदर डालनी है इलास्टिक। तो मैंने तो जितनी कमर थी उतनी 28 इंच कमर थी, 28 इंच की पूरी इलास्टिक काट ली है। आप अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और अभी मेरे पास है ना ये इतनी पतली वाली इलास्टिक ही अवेलेबल है। आप है ना थोड़ी सी इससे थोड़ी जो चौड़ी आती है ना वो वाली इलास्टिक डालें तो क्या उससे लुक अच्छा आएगा। तो यहाँ से क्या एक बिल्कुल फिनिशिंग से दिखेगा। अभी मैं आपको ये वाली इलास्टिक डाल के बता देती हूँ। तो यहाँ हमने थोड़ा सा जो ओपन रखा है उसमें से मुझे ये इलास्टिक पूरे में इंसर्ट करनी है। इसमें ना चुन्नट इतनी आ जाएगी कि आपकी वाइट इलास्टिक भी विजिबल नहीं होगी कि इसके अंदर वाइट इलास्टिक है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, वही सिर्फ इन दोनों इलास्टिकों को साथ में मिला के सिल देना है। और सिलने के बाद हम यहाँ से ये ओपन एरिया है ना, इसे आप चाहें तो बंद कर दें या ऐसा ही रहने दें, क्योंकि पहनने के बाद आप जितना कंफर्टेबल हों उस हिसाब से इस इलास्टिक को और ज़्यादा भी सिल सकते हैं। क्योंकि मैंने पूरा जितना वेस्ट राउंड है ना पूरी इलास्टिक ली है 28 इंच की। तो यहाँ से मैं इसे सिल देती हूँ। तो देखिए यहाँ से मैंने इस पर सिलाई लगा दी। ये आपका जो कैप टॉप है ये तैयार हो गया। अब आपको इसके लिए सिर्फ एक बेल्ट लेना है, जो आप अपनी स्कर्ट की मैचिंग का भी ले सकते हैं या जो भी आप अपनी साड़ी वगैरह पे पहनते हैं ना उस टाइप से आप कोई सा भी बेल्ट ले सकते हैं। तो देखिए मैं आपको इसे डमी पर लगाकर दिखाती हूँ, उसके बाद इसके ऊपर बेल्ट लगाकर दिखाती हूँ। तो देखिए इलास्टिक लगाने के बाद इसका इस तरह से लुक है और इसके ऊपर अभी मैं बेल्ट लगा लेती हूँ।
तो देखिए यहाँ पर मैंने ये बेल्ट लगा दिया है इसमें और इस तरह से इसका लुक आया है। जब आप इसे पहनेंगे ना तो स्लीव्स आपकी ऊपर की साइड प्लेट्स बन जाएंगी। इसमें ये स्ट्रेट नीचे की साइड गिर रही है और यहाँ इसकी लेंथ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और लेंथ के हिसाब से ही आपको मटेरियल लेना है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और बहुत इजी है, एक पौंचू की तरह है ये भी। तो अगर आप इस वीडियो से देखकर इस कैप टॉप को बनाएं तो उसका पिक मुझे Instagram पर ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।